नमश्के दोस्तो मैं हो राजन तिवारी और आप देख रहे हैं जोतिश मंद्र आज हम बात करने वाले हैं रक्छा बंदन की इस बार रक्छा बंदन जो है वो पंचग में प्लारमः हो रहowan और रहे हैं सुक सुविधा और धन दोलत और यश प्राप्ति के लिए एक उपाय बताने वाला हूँ, एक भाई के लिए और एक बहन के लिए, भाई बहन के लिए करेंगे और बहन भाई के लिए उपाय करेंगे, ऐसे में दो उपाय आपको बताने वाला हूँ, तो आप इस वीडियो को अंतक् जरूर देखिए पचले शुडूर परते हैं इस बार खाण बात यह है êं कि रक्षा बंधन का जो दिन है कि सावन्पुर्णिमा है ओव सवन्पुरूमा ध्निष्टा रख्षत्र में आ रहा है जो की रक्षवन्दन के लिए बहुत Yeah बाहत है। जसे कि आपको पता है कि रक्षा वन्दन के तेव में रहु काल और भद्र का बहुत ही महत्व है। तो भवद्रा जो तिति थी है वो 22 तारीक को नहीं पढ़ रही है, वो 23 तारीक की सुझा हो रही है तो भवद्रा तो कुई चिंतक निठाविकषा नहीं है लेकिन राहुकाल जरूर रहे गा, तो राहुकाल का समय आपको हटा ना है। उस समय आपको रक्ष्व मनन का तेवार याले राखी बान ने का जो काम है, वो नहीं करता है. किस समय रहेगा राहुकाल? वो रहेगा शाम को फांस back 16 minutes से झे बज़ कर चववान तक क का वो राहुकाल का समय है. इस समय आप रक्षावन्दन का जो प्रोग्राम है यह राखी बानने का जो काम है, उसको avoid करें उस समय ना करें तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ उसके शुब मूर्थ क्या है तो जैसे कि आपको पता है कि जो पंचक है वो सुबह 8 बज कर 30 मिनिट से आरम हो जाएंगे 8 बज कर 30 मिनिट से पंचक प्रारम हो जाएंगे इसके पहले आपको क्या करना वो मैं पहले आपको बता लेता हूँ तो देखिए क्या होता कि बेशे तो जो पंचक होते हैं वो पूजा पार्ट में या जो तेवार ब्रतेवार होते हैं उसमें पंचक नहीं आरते हैं यहने पंचक अशुव नहीं माने जाते इस चीज में, लेकिन फिर भी जो लोग पंचक को जादे ही मानते, उनके लिए मैं आपको बताना चाहता हूं, कि आप स्रवन कुमार की पूजा है, स्रवन पूजा इसकोम बोलते हैं, वो आप साड़े आठ से पहले कर सकते हैं, मेरा भी ने चाहिए, खासका पूजा पार्ट में या बरत्यवार में, तो उनके लिए मैं आपको अलग-अलग मोर्थ में आपको बताता हूं, पहला जो मोर्थ है, वो है साथ बचकर, सुबह साथ बचकर, त्रेपल मिनिट से नो बच के उनतीस मिनिट तक, यह पहला मिनियान के बाद, जो मोर्थ है, वो दो बच के सतरा मिनिट से प्रारम होकर, तीन बच के त्रेपल मिनिट तक चलेगा, यह भी बहुत ही उत्तम मोर्थ है, इन मोर्थ में आप कभी भी राखी बान सकते हो, क्या होता कि कुछ लोग ऐसे होते हैं, जो इस्थिर लगन को अगर आप राखी बानते हो, तो बहुत ही अच्छा रहता है, इस्थिर लगन को काफी अच्छी लगन मानी जाती है, तो पहली इस्थिर लगन है, श्री लगन वो सुबेश 6 बच कर 15 मिनिट से 7 बच कर 11 मिनिट तक रहेगी, उस समय आप राखी बान सकते हो, दूसरे जो मो बच कर 11 मिनिट तक रहेगी, इस दुरान भी आप राखी बान सकते हो, इस सारी ही लगने इस्थिर लगने और ये मोर्च से भी अच्छी मानी जाती है, तो आप इस इस्थिर लगने के बीच में आप राखी बान सकते हो, एक बात का अप ध्यान रखेंगे कि जब भी आप राखी बान दें अपने भाई को, तो भाई और बहन दोनों या भाई एक मंत्र जरूर बोलें, वो मंत्र क्या है, एन बध्धो बली राजा, दान वेंद्रो, महावला, तेन त्वाम, बंधनानी, रक्षय, माचल, माचल, ये मंत्र को अगर बोलते होई राखी बानते हैं, तो इसका बहुत महत्व होता है, इसलिए इस मंत्र को जरूर बोलें, जब भी आप राखी बंधवाई या बान दें, अब मेने आपसे बोला था कि मैं कुछ उपाई आपको बताने वाला हूँ, तो मैं उपाई बता देता हूँ, पहला मैं उपाई बता रहा हूँ, बहन के है उनको, इसके लिए पहन को सुबह या रक्ष मंदर के दिने सुबह जल्दी उठकर इस्तान करके स्वक्ष बस्त्र पहन कर सूरी को अर्ग देना है, फिर आपको पीपल के ब्रक्ष में जल, चीनी, जो और दूद मिलाकर, ये चारों चीज मिलाकर पीपल की ब्रक्ष की ज इस मंत्र को बोलते हुए आपको जल डालना है और जल डालके आप घर आके अपने भाई को राक्षी बंद बाने के बाद अपने बाएं हात में कुछ चावल के दाने लेना है, एक पुष्प लेना है, लाल कर पुष्प होना चाहिए, एक सिक्का लेना है, और तीन उसमें यह सबी चीज मिलाकर बहन के सिर से तीन बार उबार कर जैसे अपने किसी की नजर उतारते हैं, इस पर तीन बार उबार कर उसको घर से बाहर रस्ते में फेक देना है, यह उपाय भाई को करना है बहन के लिए, अगर भाई इस उपाय को करते हैं, तो बहन पर आने वाली सार लगा होगा अगर यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज से लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे स्ट्रेश मंद को सब्सक्राइब कीजिए आज के लिए इतने ही में तेक नहीं विश्वेसा तब तक आपने यह कुछ और मुझे दी जाग्या जाहिए